Hello and welcome back to my channel my home and kitchen tips. Friends, video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी प्रेस करना है, जिससे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी इस तरह का कोई पुराना मटका या कोई छोटी मटकी पड़ी है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है।
इस वीडियो में एक बहुत ही आसान तरीका बताने जा रही हूँ इस तरह की मटकी को दोबारा से इस्तेमाल करने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने मटकी को कलर करना है, तो मैं इसके लिए ब्लू कलर यूज कर रही हूँ। इस तरह से ब्रश का इस्तेमाल करते हुए आप इसे कलर कर सकते हैं। इस तरह का ब्रश ले सकते हैं या नॉर्मल ब्रश जो होता है वो ले सकते हैं। तो आप इस तरह से कलर कर लें इसको अच्छे से। मैं ब्लू कलर का यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए, पेंटिंग के लिए मैं फैब्रिक ब्लू कलर यूज कर रही हूँ, जो कि आपको बुक शॉप से मिल जाएगा। ये देखिए, 15-20 मिनट छोड़ दीजिए, इसके बाद ये ड्राई हो जाएगा। हम इस पर डिज़ाइन प्रिंट करके बनाएंगे। तो ये देखिए, मैंने एक स्टैम्प तैयार किया है। तो नीचे मैंने एक कोक का ढक्कन लिया है और इस तरह के स्टिकर्स आपको बुक शॉप से मिल जाएंगे। दो स्टिकर्स को आपस में चिपका लिया है और उसके बाद मैंने इसे ग्लूगन से चिपका दिया है ढक्कन के ऊपर और इस तरह से हमारा स्टिकर तैयार हो गया है। इस तरह के दो स्टिकर्स और हैं मेरे पास, तो इससे रिलेटेड वीडियो भी आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो आपको स्टिकर बनाने का पूरा तरीका वहाँ से पता चल जाएगा। तो इस तरीके से हमने बस कलर लगाना है इसके ऊपर और इस तरह से प्रिंट कर देना है। तो बहुत ही जल्दी से और बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका काम फिनिश हो जाएगा। पॉट के बॉटम में मैं स्टार्स बना रही हूँ इस तरीके से और प्रिंटिंग नीचे से स्टार्ट करें ताकि हाथ सेट हो जाए ऊपर आते आते। ये देखिए, पूरी लाइन मैंने बना ली है स्टार्स की। अब मैं फ्लावर की शेप का यूज कर रही हूँ। तो इस पर कलर लगाने का एक तरीका है, पहले आप कलर अच्छे से लगा लें एक दो लेयर स्टार्टिंग में जब आप इस स्टैम्प को यूज कर रहे हैं। तो उसके बाद आपने किसी कपड़े के ऊपर या फिर किसी पेपर के ऊपर दो तीन बार इस तरीके से इसे प्रेस करना है जब तक कि इसका प्रिंट अच्छे से आना स्टार्ट नहीं आ जाए। इस तरह से इस प्रोसेस को दो तीन बार रिपीट करें पेपर के ऊपर और उसके बाद आप पॉट के ऊपर प्रिंटिंग कर सकते हैं। ये देखिए, कलर लगा लिया है मैंने, अच्छे से प्रेस करना है इसको और इस तरह से हमने एक लाइन में सेम डिस्टेंस रखते हुए फ्लावर्स बनाने हैं। कलर लगाना है ब्रश से। स्टेम को अच्छे से प्रेस करना है, अपने सेंटर में प्रेस कीजिए। उसके बाद जो कलियां हैं उस साइडों में आपने इसे प्रेस करना है जिससे कि प्रिंट अच्छे से आएगा और आपकी जो शेप है अच्छे बन पाएगी। ये देखिए, फिर से मैंने फैब्रिक पेंट लगाया है इसके ऊपर।
और ये देखिए सेंटर में प्रेस करें और जितनी भी कलियाँ हैं उस साइड में आपने प्रेस करना है इसको। तो इस तरह से हमारा काफ़ी अच्छा सा प्रिंट आया है और हर बार आपने कलर लगाना है इसके ऊपर और बहुत ज़्यादा कलर ना लगाएँ, थोड़ा सा ध्यान रखें इस बात का। ब्रश को पोंछ लें कलर लगाने से पहले। तो ये देखिए एक लाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है इस तरीके से। फैब्रिक पेंट का ही यूज़ कर रही हूँ मैं इसमें। तो ये देख सकते हैं हमारा ब्लू पॉटरी का लुक आने लगा है। इसमें हमने वही कलर्स यूज किए हैं जो कि ब्लू पॉटरी में यूज होते हैं। ये देखिए ये फ्लावर अच्छे से नहीं बना था तो इसके ऊपर हम दोबारा से प्रिंट कर सकते हैं। तो फिर से हम इनको शेप दे सकते हैं जो फ्लावर्स ठीक से नहीं बन पाए हैं। और एक और लाइन हम बना रहे हैं इसके नीचे नीचे। तो आप ब्रश का भी यूज कर सकते हैं, अगर कोई फ्लावर ठीक से नहीं बना है तो करेक्शन कर सकते हैं इस तरीके से। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेते हैं, एक लेयर और लगाते हैं। तो ये देख सकते हैं ऊपर की तरफ हमने तीन लाइनें बनाई हैं फ्लावर्स की। और इस तरह से हमने नेक के ऊपर भी एक लाइन बनानी है। फ्लैट ब्रश का यूज कर रही हूँ इसके लिए। अगर ब्रश पर आपका हाथ ठीक से नहीं चलता है तो आप अवॉइड कर सकते हैं इस प्रोसेस को। अब मैं येलो कलर ले रही हूँ और इस तरह के डॉट्स बना रही हूँ येलो कलर से। ये देखिए नीचे की साइड में थोड़ा सा स्पेस है तो मैं अलग से दो डॉट्स बना रही हूँ और इसके लिए मैं ईयरबड का यूज कर रही हूँ। सारे फ्लावर्स के सेंटर में इस तरह से आप आसानी से ईयरबड का इस्तेमाल करके डॉट्स बना सकते हैं इवन। और ये देख सकते हैं हमारा फ्लावर पॉट बनकर तैयार हो गया है। चारों तरफ से दिखा देती हूँ मैं इसे, बहुत ही जल्दी बन गया है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ बना है। एक सिंपल से पुराने से पॉट को हमने ब्लू पॉटरी में कन्वर्ट कर दिया है। अगर आप इस तरह के पॉट्स बाहर से परचेज करें तो बहुत ही ज़्यादा महंगे आते हैं, बट देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो आप किसी भी पुरानी मटकी का इस्तेमाल करके घर पर ही बहुत कम टाइम में और बहुत कम सामान में इस तरह का ब्लू पॉट तैयार कर सकते हैं। हमने इसमें स्टैम्प्स का यूज़ किया है, इसलिए इसमें टाइम बहुत कम लगा है। अगर हम इसे ब्रश से तैयार करते तो इस तरह का डिज़ाइन बनाने में हमें आसानी से दो तीन घंटे लग जाते, बट हमने इसको पाँच मिनट के अंदर तैयार कर लिया है। तो इस तरह का पॉट आप भी तैयार कर सकते हैं। देख सकते हैं बहुत ही सुंदर दिख रहा है। इस तरह के दो तीन पॉट्स बनाकर आप लाइन से भी रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर फ्लावर बंचेस आपने डालने हैं, और आप चाहें तो फ्लावर बंचेस भी डाल सकते हैं, इसे वास की तरह से भी यूज कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, उम्मीद है पसंद आया होगा।